प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यदि तीसरी बार प्रधान मंत्री बने तो मैं अपना सिर मंडवा लूँगा ये एलान करने वाले आमादमी पाटी के निता सोमनाद भारती अब पीछे हटते दिख रहे हैं। आप विधायक और नई दिली से लोकसवा का चुनाओ हारने वाले भारती अब अगर मगर में जुट गए हैं। दो ने शाषन के दोरां दिखाया जंता जिसको मर जी है लोकतंत्र में जंता मालिक है। 400 पार का नारदेकर जंता ने ये दिया उनको 240 सीटे। जंता ने नरेद्र मोदी जी को 3 बार पीम बनने का जनादेश नहीं दिया। उनको 160 सीटे नहीं मिल पाई नरिंद्र मोदी को नेतिकता के अधार पर इस्तिफात दे कर चले जाना चाहिए क्योंकि ये दायत्व जनता उनको नहीं देना चाहती सोमनात भारती से उनके इस ऐलान पर परतिकरिया मांगी गई थी कि मोदी की तीसरी बार पीम बनने पर वो अपना सिर मुंडवाल लेंगे भारती ने अब इसमें अगर-मगर लगाते हुए कहा जहां तक सिर मुंडवाने की बात थी मैं सनातनी हूँ एक सनातनी के जीवन में जब घर में किसी की मुर्थी होती है तो संसकार करने के बाद अपना सिर मुंडवाते हैं नरिंद्र मोदी जी को यदि जनादेश मिलता अपने धम पर 272 सीटे मिलती तो हम कहते कि आपको जनता ने तीसरी बार पीम बनने का जनादेश दिया है वो तो हुआ नहीं यदि जनादेश मिला होता तो मैं मानता कि लोग तंतर की हत्या हुई है जब किसी की मौत हो तो संसकार करने के बाद अपना सिर मुंडवा कर इजहार करते हो वही मैंने कहा था आज देश की जनता ने बहुमत से बहुत कम सीटे दे कर यह साब कर दिया कि वो तीसरी बार पीम नहीं बनेंगे मतादे के आमादवी पार्टी के नेता ने एक जून को एगजिट पोल में इंडिये को बहुमत मिलने का अनुमान जाहिर करने पर कहा था कि मोधी तीसरी बार परधान मंतरी नहीं बन पाएंगे और यदि ऐसा हुआ तो वो अपना सिर मुंडवा लेंगे आता हुआ दिखाने की अनुमती नहीं दे रहा इसलिए हम सब को वास्तविक नतीजों का इंतजार करना चाहिए जो चार जुन को आएंगे लोगों ने भाजपा के खलाब बड़ा चराड़ा कर बोट किया है मता दें कि जब नतीजे घोशित हुए तो भाजपा दिली की सभी साथ सीटों पर जीत गई और भाजपा की अगवाई में NDA को 292 सीटे हासिल हुई NDA के सयोग से मोधी तीसरी बार सरकार बनाने जा रहे हैं हाला कि 10 साल में पहली बार भाजपा के पास अकेले दम पर भहुमत नहीं है